नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. 24 चुनाव के आगाज होने के साथ ही बीजेपी का पूरे देश में एक नारा लगा, अब की बार 400 पार, और bihar में अब की बार 40 की 40 सीट। क्या बीजेपी इस नारे को पूरा कर पाएगी? क्या बीजेपी जो नारे लगा रही है वो नारे जो है वो सफल हो पाएंगे? क्योंकि bihar में अगर बात करें, bihar की सीटों की बात करें तो कहीं ना कहीं बीजेपी के कुछ सीट जो है वो अटकते हुए भी नजर आ रहे हैं। आज हम बात करने वाले हैं Giriraj Singh की सीट को लेकर। कभी कांग्रेस कभी वाम पंथ का गढ़ बेगूसराय लोकसभा क्षेत्र पर पिछले एक दशक से भाजपा का कब्जा है। इस बार यहां से भाजपा प्रत्याशी के रूप में केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री Giriraj Singh एक बार फिर से मैदान में हैं। उनका मुकाबला सीपीआई के अवधेश राय से हुआ है। इस बार भाजपा के सामने जीत की हैट्रिक लगाने की चुनौती है। भाजपा करीब तीन दशक के बाद यहां से जीत हासिल करने में जुटी हुई है। ये आम चुनाव में भले ही जीत किसी दल की हो, अधिकतर बार मुकाबले में भाजपा की ही रही है। उन्नीस सौ बानवे से लेकर 19 तक Lok Sabha chunav में 9 बार यहां से सबसे ज्यादा बार कांग्रेस ने जीत दर्ज की है। दो दो बार भाजपा, जदयू और भाजपा ने इस सीट पर जीत हासिल की है। एक एक चुनाव जनता पार्टी और जनता दल ने जीता है। इस लोकसभा क्षेत्र में 2014 में पहली बार भाजपा का खाता खुला था। गिरिराज ने बड़े अंतर से जीता और पिछला चुनाव लोकसभा में संसदीय क्षेत्र कन्हैया कुमार के चुनाव लड़ने के कारण सुर्खियों में था। तब भाजपा के फायर ब्रांड नेता Giriraj Singh ने कन्हैया को पराजित किया था। हालांकि उस समय चुनावी रैली का एक कोना राजद प्रत्याशी तनवीर हसन भी बने थे और उन्हें करीब 2 लाख वोट मिले थे। इसके बावजूद गिरिराज 4 लाख से अधिक मतों के अंदर से जीते थे। इस Lok Sabha chunav में भाजपा ने बछवाड़ा भरोसा जताया है। इस बार कांटे की टक्कर 19 एनडीए एकजुट और विपक्ष बिखरा हुआ था, लेकिन इस बार राजनीतिक तस्वीरें बदली, एनडीए का आकार बढ़ा, इंडिया गठबंधन में राजद, कांग्रेस और वाम दल साथ आए। बेगूसराय में कांटे की टक्कर मानी जा रही है। महागठबंधन का मजबूत आधार जातीय सामाजिक समीकरण है, तो एनडीए में मोदी मैजिक के सहारे बाजी पलटने की तैयारी कर रही है। नीतीश कुमार का विकास कार्य भी एनडीए के साथ है। क्षेत्र में मौजूदा सांसद Giriraj Singh एनडीए के टिकट पर लगातार दूसरी बार मैदान में है। बेगूसराय में दोनों गठबंधन अपने अपने समीकरण साधने में जुटे हैं। जातीय आधारित पर ध्रुवीकरण की स्थिति भाजपा की चिंता बढ़ा सकती है। 19 में परिसीमन के बाद एनडीए का कब्जा बेगूसराय सीट आजादी के बाद पहले चुनाव उन्नीस सौ बानवे के अस्तित्व में आ गई है। 70 सालों से क्षेत्र की तस्वीर जो है वो बदली है। तो देख सकते हैं कि अब बेगूसराय सीट को लेकर जो है वो असमंजस पैदा हो रहा है, क्योंकि Giriraj Singh को लेकर ये बातें हो रही हैं कि इस बार भी क्या अब Giriraj Singh तीसरी बार हैट्रिक लगाएंगे, यानी कि Giriraj Singh क्या इस बार भी बेगूसराय के सांसद बनेंगे।
इसका फैसला तो अब आम जनता करेगी और ये आम जनता जो अपना फैसला करेगी उसके जो रिजल्ट है वो चार जून को आएंगे और चार जून को देखना होगा कि Giriraj Singh के सामने जो टक्कर दे रहे हैं वो उनके काबिल हैं या नहीं। फिलहाल कल इस अपडेट में इतना ही।